So hello and welcome guys, आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि TextInput Layout में आप जो है Error Message को कैसे शो करवा सकते हैं और साथ ही साथ यहाँ पे टेक्स्ट को काउंट कैसे करवा सकते हैं। जी हाँ गाइस, अगर जैसे ही यहाँ पे टेक्स्ट जो है मैक्सिमम हो जाता है, जितना लिमिट आपने सेट कर रखा है उससे ज़्यादा हो जाता है, तो यहाँ पे आप Error Message कैसे शो करवा सकते हैं वो मैं आपको बताने वाला हूँ। गाइस मैंने कल एक वीडियो अपलोड किया था जिसमें आपको बताया था कि आप TextInput Layout कैसे क्रिएट करेंगे SketchWare Studio में। अगर आपको नहीं पता तो वो वीडियो उसको ज़रूर देखें, मैं इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक हो सके तो दे दूंगा, अदरवाइज आप सर्च करके भी देख सकते हैं। ठीक है गाइस, तो चलिए बिना टाइम का इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे डेमो दिखा देता हूँ। यहाँ पे तो हमने उस वीडियो में बताया था कि ये सब डिजाइनिंग के बारे में हमने बताया था आपको, और उसमें थोड़ा सा बता दिया था कि यहाँ पे टेक्स्ट अगर आप टाइप कर रहे हैं तो यहाँ पे Error Message शो होगा, लेकिन यहाँ पे वो कुछ अच्छे मतलब जो करेक्ट तरीके हैं, जो अच्छे तरीके हैं वो मैंने नहीं बताया था। मतलब कि देख सकते हैं यहाँ पे ये जो शो हो रहा है अभी एरर, ये एरर आपको हमेशा शो हो रहा था गाइस। तो हमने उसमें बताया था कि आप जो है कंडीशनिंग, कंडीशनिंग वाले जो ब्लॉक है वो यूज कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे कुछ मेरे जो सब्सक्राइबर हैं उन्होंने कमेंट किया कि इस पे वीडियो बनाइए, तो मैंने फाइनली लेकर के आ गया हूँ गाइस वीडियो। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे अगर आप कुछ भी टाइप करते हैं यहाँ पे, तो देख सकते हैं यहाँ पे अभी यहाँ पे टेन कैरेक्टर हमने लिमिट सेट कर रखा है, यहाँ पे टेन कैरेक्टर तो टेन टेन हो गया, तो अभी कोई भी Error Message नहीं शो हो रहा है। अगर आप जैसे ही यहाँ पे एक और टाइप करते हैं इलेवन हो जाता है यहाँ पे कैरेक्टर, तो यहाँ पे एक एरर शो हो रहा है, यहाँ पे एरर देखने को मिलता है कि please enter your name only in ten characters. तो इस तरह से एरर आपको शो हो रहा होगा गाइस। तो इस तरह से कैसे सेट करते हैं वो हम देख लेते हैं आज हम SketchWare Studio में। तो सबसे पहले यहाँ पे SketchWare Studio को हम ओपन कर लेते हैं गाइस यहाँ पे, और प्लस पे क्लिक करके न्यू हम यहाँ पे प्रोजेक्ट क्रिएट कर लेते हैं गाइस। यहाँ पे मैं स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे TextInput Layout हम इसका नेम रख देते हैं TextInput Layout गाइस, ठीक है। और क्रिएट ऐप पे क्लिक करते हैं गाइस। क्रिएट ऐप पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे हम क्या करेंगे, एक सिंपल सा है कि चलिए हम डिजाइनिंग के लिए एक लीनियर व्यू को ले लेते हैं और इसका विड्थ जो है मैच पेरेंट कर देते हैं। और यहाँ पे हम क्या करेंगे कि इसका जो ग्रेविटी सेंटर हॉरिजॉन्टल सेंटर वर्टिकल कर देते हैं। और यहाँ पे हम क्या करते हैं कि जो हमारा TextInput Layout है जो उसे हम यहाँ पे ड्रैग करके ले आते हैं और हम इसका पेडिंग जो है हम कर देते हैं एट।
एट पेडिंग कर देते हैं और ग्रेविटी हम कर देते हैं सेंटर हॉरिजॉन्टल सेंटर वर्टिकल, ठीक है गाइस। और यहाँ पे हम एडिट टेक्स्ट ले लेते हैं और इसका विड्थ जो है मैच पेरेंट कर देते हैं हम। और एडिट टेक्स्ट का जो हम यहाँ पे टेक्स्ट साइज थोड़ा सा यहाँ पे इंक्रीज कर देते हैं और बोल्ड कर देते हैं, ठीक है गाइस। अब यहाँ पे जाएंगे हम, पहले यहाँ पे हिंट सेट कर सेट कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम कुछ भी कर सकते हैं कि इंटर योर नेम, तो चलिए हम इंटर योर नेम कर देते हैं यहाँ पे गाइस, ठीक है। उसके बाद हम क्या करेंगे कि जाएंगे इवेंट में, इवेंट इवेंट में जाने के बाद हम क्या करेंगे ऑन क्रिएट में सेट करेंगे। ऑन क्रिएट में यहाँ पे जैसे कि हमने यहाँ तक आपको ऑलरेडी बता रखा था गाइस, यहाँ पे मैं आपको बता दूँ व्यू में जाएंगे, व्यू में जाने के बाद व्यू ब्लॉक में जाएंगे यहाँ पे, और यहाँ पे आपको मिल जाएगा ब्लॉक्स, देख सकते हैं। तो सबसे पहले ये हम सेट करेंगे, यहाँ पे जो हमारा लेआउट का जो बैकग्राउंड कलर रहेगा वो सेट करेंगे। तो चलिए हम यहाँ पे बैकग्राउंड कलर हम लेते हैं ब्लू, ये वाली। उसके बाद यहाँ पे जो स्ट्रोक कलर है बॉक्स का स्ट्रोक कलर वो हम ले लेते हैं यहाँ पे बॉक्स का स्ट्रोक कलर ये वाली। उसके बाद यहाँ पे हम क्या करेंगे कि मोड जो है हम बैकग्राउंड मोड कर देते हैं आउटलाइन सेलेक्ट यहाँ पे गाइस आउटलाइन, और यहाँ पे हम कॉर्नर्स जो है हम राउंड कर देते हैं ten ten, left right ten ten कर देते हैं। चलिए हम यहाँ पे टेन कर देते हैं इसे भी, और यहाँ पे इसे भी हम टेन कर देते हैं, और सभी को हम टेन टेन कर देते हैं ताकि हमारा जो है राउंड हो जाए। उसके बाद हम क्या करेंगे कि यहाँ पे हम सेट कर देंगे ये वाली गैस, यहाँ पे सेट काउंट और ये ये दोनों सेट कर देते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो काउंटिंग जो हमारा अनेबल रहेगा इसको ट्रू कर देते हैं। ऑपरेटर में जाएंगे तो आप यहाँ पे फर्स्ट ही में आपको दिख जाएगा ट्रू करने का, और यहाँ पे हम लिमिट कर देते हैं कि ट्वेल्व कैरेक्टर यहाँ पे कर देते हैं। वो हमारा जो है यहाँ पे इतने ही कैरेक्टर में हमारा जो है ये उससे ज़्यादा होगा तो हमारा एरर शो होगा। अब यहाँ पे क्या है गाइस कि यहाँ पे जो है आप देख सकते हैं कि यहाँ तक हमने उस वीडियो में बना बता रखा था पिछले वाले वीडियो में पार्ट वन में। तो अब हम क्या करेंगे कि Error Message को सेट करेंगे। यहाँ पे जाएंगे गाइस, यहाँ पे व्यू में जाने के लिए यहाँ पे व्यू में जाएंगे और यहाँ पे प्लस पे क्लिक करेंगे, और यहाँ पे नीचे में प्लस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा एडिट टेक्स्ट ऑन चेंज, जब हमारा एडिट टेक्स्ट में कुछ भी मतलब इंटर होगा तो चेंजेस आएगा। क्या चेंजेस आएगा गाइस, हम यहाँ पे कंडीशनिंग फॉर्मेट को यूज़ करेंगे, यहाँ पे कंडीशनल फॉर्मेट। तो हम यहाँ पे कंट्रोल में जाएंगे और यहाँ पे इफ और देन का लाएंगे यहाँ पे, और सबसे पहले क्या करेंगे कि अगर हमारा यहाँ पे ग्रेटर देन होगा यहाँ पे हम लेंथ हम लेंगे यहाँ पे लेंथ, अगर हमारा जो यहाँ पे इनपुट जो हो रहा है उससे हमारा जो दिया हुआ है ले, चलिए हम करते हैं यहाँ पे व्यू में जाते हैं और व्यू में जाने के बाद यहाँ पे इस ब्लॉक को हम सेट करेंगे। यहाँ पे ये देख सकते हैं कि हमारा जब जो भी हमारा लिमिट सेट किया गया है कि हमारा 12 सेट किया गया है, उससे अगर हमारा इस लिमिट से हमारा ज़्यादा होता है यहाँ पे इनपुट वाले, तो हमारा यहाँ पे Error Message Show होगा। तो Error Message को हम यहाँ पे क्या करेंगे, ये शो करवाएंगे और यहाँ पे Error Message को हम ट्रू कर देंगे। ठीक है गाइस, यहाँ पे Error Message को हम ट्रू कर देंगे। अब यहाँ पे क्या करेंगे कि अगर हमारा नहीं शो होगा, मतलब कि यहाँ पे अगर हमारा सही रहा, मतलब Error Message इनपुट होगा तो मतलब इससे ज़्यादा होगा तो हमारा एरर तो शो होगा, लेकिन अगर कम होगा तो हमारा एरर जो है यहाँ पे फॉल्स हो जाएगा। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, Error Message को शो करवाते हैं। यहाँ पे Error Message को सेलेक्ट करते हैं, करते हैं प्लीज़ हम कुछ भी इंटर कर सकते हैं अपने हिसाब से, जो भी आपको अच्छा लगे। Enter only, enter your name, your name only in 12 characters. ठीक है गाइस, उसके बाद हम यहाँ पे हमारा जो है Error Message जो है हम ट्रू करेंगे और एक में नीचे में फॉल्स करेंगे। ठीक है, तो हमारा जब रहेगा यहाँ पे 12 कैरेक्टर से ज़्यादा तो ट्रू हो जाएगा और कम रहेगा तो हमारा फॉल्स हो जाएगा। ठीक है, तो इतना ही आपको सेट करना था गाइस और कुछ भी नहीं करना था। अब चलिए हम इसे रन करके आपको एक बार दिखा देते हैं। तो यहाँ पे एक है प्रॉब्लम कि यहाँ पे हमने ऊपर में देख सकते हैं एक थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे यहाँ पे और लाइब्रेरी पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे ऐप कंपार्ट लाइब्रेरी को हम अनेबल कर लेंगे और यहाँ पे हम रन करेंगे गाइस। ठीक है, रन करने के बाद यहाँ पे आपका रन हो जाएगा। रन करने के बाद आपको हम यहाँ पे दिखा देते हैं कि आपका जो है ये Error Message आपको शो होता है गाइस। एक्चुअली मैं आपको बता दूंगा इसकी ऑलरेडी मैंने इस पर एक वीडियो बना रखा है, स्केचवेयर में बनाया था कि स्केचवेयर में आप कैसे इंप्लीमेंट कर सकते हैं कोड के साथ, यहाँ पे Error Message डायलॉग कैसे शो करवा सकते हैं। डायलॉग मतलब वहाँ पे डायलॉग बॉक्स के फॉर्म में था कि एरर बॉक्स वहाँ पे उस पर क्लिक करते हैं तो एक जो है आप कह सकते हैं कि आपका मैसेज शो होता था। लेकिन इसमें जो है कस्टमाइज जो ब्लॉक है सिर्फ उसी को यूज़ करके आप यहाँ पे क्रिएट कर रहे हैं गाइस, यहाँ पे SketchWare Studio में गाइस। तो ये थोड़ा सा एडवांस है और साथ ही साथ यहाँ पे डिज़ाइन भी आपको देखने को मिलता है गाइस। वो नॉर्मल था और ये आपको डिज़ाइन देखने को मिलता है गाइस। तो इस वीडियो को लाइक और share करते रहिए और मुझे कमेंट में बताते रहिए कि ये वीडियो आपको कैसा लगा।
और अगर आपका कोई भी डाउट है तो वो भी मुझे आप ज़रूर बताएं। तो चलिए देख लेते हैं, एक बार दिखा देते हैं आपको और फिर वीडियो को पॉज करेंगे, सॉरी यहाँ पे एंड करेंगे गाइस। तो चलिए हम वेट कर लेते हैं, थोड़ा सा हम इसे पॉज कर देते हैं। तो यहाँ पे हमने इंस्टॉल कर लिया है गाइस। अब यहाँ पे ओपन करके आपको दिखाते हैं यहाँ पे। तो देख सकते हैं यहाँ पे जो है बैकग्राउंड कलर जो हमारा हम जैसा भी लिया था हमने वो देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे बैकग्राउंड कलर जो है अभी अच्छा नहीं दिख रहा है। तो चलिए हम यहाँ पे आपको बैकग्राउंड कलर एक बार चेंज कर लेते हैं, वाइट कर लेते हैं। यहाँ पे हमने बाई मिस्टेकली यहाँ पे बैकग्राउंड कलर जो है हमने ले लिया था ब्लू, डार्क ब्लू गाइस। तो यहाँ पे अच्छा नहीं दिख रहा है यहाँ पे। तो चलिए बैकग्राउंड कलर को पहले हम यहाँ पे कर देते हैं वाइट और फिर यहाँ पे हम क्या करते हैं आपको रन करके दिखाते हैं गाइस, ठीक है, वीडियो पॉज करके। तो देख सकते हैं यहाँ पे आप फिर से ओपन कर लेते हैं गाइस और ये हमारा बैकग्राउंड वाइट हो गया है। अब यहाँ पे क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं अभी जो हमारा अट्रैक्टिव दिख रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हैं अभी यहाँ पे अभी अगर आप यहाँ पे टाइप करेंगे तो जीरो यहाँ पे कैरेक्टर आपको दिख रहा होगा। अब यहाँ पे कुछ भी टाइप कर रहे हैं तो देख सकते हैं एट कैरेक्टर तक अगर आप आते हैं, ट्वेल्व तक आते हैं तो सही है, यहाँ पे कोई भी Error आपको देखने को नहीं मिलेगा। अगर यहाँ पे थर्टीन पे आते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं कि Error शो हो रहा है यहाँ पे ये वाला कि please enter your name only in twelve character, ठीक है गाइज। तो यहाँ पे अगर आप बाइक करते हैं यहाँ पे फिर से यहाँ पे अगर कैरेक्टर को कम कर देते हैं तो वो जो Error आ रहा था वो यहाँ पे हट गया गाइस। तो इस तरह से आप क्रिएट कर सकते हैं। तो I hope ये वीडियो आपके लिए यूजफुल रहा होगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए ट्यूटोरियल के साथ। तब तक के लिए bye bye, tata, thanks for watching.